आप इतने प्रेम से समझाते हैं, पर मुझ अज्ञानी के पल्ले कुछ भी नहीं पड़ता। वैसे वेद, पुराण, गीता इत्यादि सब मेरी समझ में आ जाते, फिर आप क्यों समझ में नहीं आते? पहली तो बात, अज्ञानी तुम नहीं हो। वेद, पुराण, गीता इत्यादि सब तुम पढ़ चुके हो। तुम और अज्ञानी, विनम्रता बस कह रहे हो कि तुम अज्ञानी हो। हम विनम्रता बस बहुत सी बातें कहते उनको सच्चा मत मान लेना। लोग आके कहते हैं कि हम आपके चरणों की धूल। सच्चा मत मान लेना, नहीं तो वो तुम्हें कभी क्षमा नहीं करेंगे। कोई तुमसे कहे कि मैं आपके चरणों की धूल, ऐसा मत कहना उससे कि बिल्कुल ठीक कह रहा है, मुझे पहले से मालूम कि आप चरणों की धूल है। आप बिल्कुल सत्य कह रहे हैं, सत्य वचन महाराज। ऐसा मत कहना, नहीं तो वो आदमी ज़िंदगी भर क्षमा नहीं करेगा। वो ज़िंदगी भर कोशिश करेगा कि तुमको दिखला दे कि तुम पैरों की धूल हो। लोग कहते हैं, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, आपके सामने मैं क्या? लेकिन उनका भाव कुछ और है। वो ये कह रहे हैं, प्रशंसा करो मेरी विनम्रता की, सम्मान करो मेरे निरअहंकार भाव का। देखो क्या कह रहा हूँ कि मैं तो कुछ भी नहीं। एक चौराहे पर तीन ईसाई फकीर मिले, तीन अलग अलग ईसाई संप्रदायों के अनुयायी थे वे। एक था कैथोलिक, उसने कहा कि जहाँ तक ज्ञान का संबंध है, हमारे आश्रम वासियों का कोई मुकाबला नहीं। हमारे आश्रम की सारी साधना ही ज्ञान साधना है। जैसे शास्त्रज्ञ हमारे आश्रम ने पैदा किए और किसी आश्रम ने पैदा नहीं किए। इस बात को तो स्वीकार दुश्मनों को भी करना पड़ेगा।